परिजय मोहन और उसके पिटाजी बालकोनी में खड़े हैं वे प्राता काल की ताजी हवा का आनंद ले रहे हैं मोहन सड़क की ओर उस्जापूर्वक कुछ देख रहा है पिटाजी बिजली के खंबों पर वा स्लेटी रंग का बॉक्स जैसा क्या रखा हुआ है? बेटा वह एक ट्रांसफार्मर है ठीक है पिताजी और इसका उप्योग क्यों किया जाता है? किर्पिया मुझे बताएं बेटा इसका उप्योग विद्युद की वोल्टता कम करने के लिए किया जाता है उर्जा केंद्रों पर उत्पादित की जाने वाली विद्यूत की वोल्टिता कई हजार होती है ट्रांसफार्मर इस वोल्टिता को घरों के लिए 220 वोल्ट तक तथा उद्योगों के लिए 440 वोल्ट तक कम कर देता है ठीक है पिताजी और मैं इस बारे में और भी अधिक जानना चाहता हूँ ट्रांसफार्मरों के बारे में और अधिक जानने के लिए तुम्हें प्रत्यवर्ती धारा के बारे में समझना होगा तो चलो बच्चो, आज हम प्रत्यवर्ती धारा के विशे में अध्यन करेंगे उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्नि करने में सक्षम हो जाएंगे श्रणी पथ LCR परिपत का विशलेशन करना प्रतिबाधा तिर्भुज को निरूपित करना LCR परिपत में अनुनात की व्याख्या करना LCR परिपत में अनुनात की तीक्ष्णाता का वड़न करना शक्ती गुडांक की गड़ना करना LC दोलनों का वड़न करना ट्रांसफार्मरों को परिभाशित करना ट्रांसफार्मरों के प्रकारों को समझना ट्रांस्फार्मरों में उर्जाक्षय का विवेचन करना श्रणी बद्ध LCR परिपत एक परिपत पर विचार करें जिसमें प्रतिरोध R का एक प्रतिरोधक, प्रेरकत्व, L का एक प्रेरक और संधारिता C का एक संधारित्र, एक AC स्रोध पर श्रणी क्रम में संगोजित हैं माना की स्रोध वोल्ट दा Vm sin ω T के बराबर है लोप पर किर्खौफ का नियम प्रेयुक्त करने पर हम प्राप्त करते हैं कि V बराबर Vr प्लस Vl प्लस Vc उर्द्व अक्षपर किसी क्षण में Vr का प्रक्षेप Vr के बराबर होता है जिसका अधिक्तम मान Im और R का गुणनफल होता है धारा फेजर I से पाई बटे दो आगे फेजर Vl प्रेरक पर वोल्ट दा प्रदशित करता है किसी क्षण में उर्द्व अक्षपर इसका प्रक्षेप Vl होता है जिसका अधिक्तम मान Im और XL का गुणनफल होता है धारा फेजर I से पाई बटे दो पीछे फेजर Vc संधा रित्र पर वोल्ट दा प्रदशित करता है किसी क्षण में उर्द्व अक्षपर इसका प्रक्षेप Vc होता है जिसका अधिक्तम मान Im और Xc का गुणनफल होता है अब हम वोल्ट दा फेजरों Vr, Vl और Vc को सदिशिये रूप से जोड़ते हुए फेजर V प्राप्त करते हैं जो परिपत पर नेट वोल्ट दा दर्शाता है V अधिक्तम बराबर वर्क मूल Vr अधिक्तम वर्ग प्लस Vc अधिक्तम माइनस Vl अधिक्तम वर्ग समकोन तिर्भोज नेट वोल्ट दा तथा कला कोन के अधिक्तम मान का समिकरण प्रदान करता है 105 बराबर Vc अधिक्तम माइनस Vl अधिक्तम बटे Vr अधिक्तम ओम का नियम प्रेयोग करने पर हम पाते हैं कि Vm बराबर Im गुणे वर्गमूल आर वर्ग प्लस Xc-Xl वर्ग हम परिपत की प्रतिबाधा वर्गमूल आर वर्ग प्लस Xc-Xl वर्ग के रूप में प्राप्द करते हैं अब उप्रोक्त समीकरण निम्न रूप लेता है Vm बराबर Im और Z का गुणन फल हम इस समीकरण को निम्न रूप में भी लिख सकते हैं Im बराबर Vm पटे Z या Irms बराबर Vrms पटे Z श्रडी पत्थ LCR परिपत का फेजर चित्र हल परिपत के सभी बिंदों पर तादक्षनिक धारा का मान समान रहता है आई बराबर Im साइन ओमेगा T प्लस फाई जहां फाई इस रोध पर वोल्टता तथा परिपत में धारा के बीच कला अंतर है तीनों घटकों पर तादक्षनिक वोल्टता के तादक्षनिक धारा से निम्न कला संबंद होंगे प्रतिरोधक VR पर तादक्षनिक वोल्टता तादक्षनिक धारा I के साथ कला में है प्रेरक VL पर तादक्षनिक वोल्टता धारा I से पाई बटे दो आगे है संधरित्र VC पर तादक्षनिक वोल्टता धारा I से पाई बटे दो पीछे है प्रतिबाधा तिर्भुज प्रतिबाधा तिर्भुज का उप्योग प्रतिबाधा की करना करने के लिए किया जा सकता है जब प्रतिरोध प्रेरकत्व तथा संधारिता सभी परीपत में उपस्तित हों और प्रेरक प्रतिखाथ तथा धारिता प्रतिखाथ के बीच का अंदर कुल प्रतिखाथ हो विकण रूप में प्रतिबाधा Z के साथ समकोन प्राप्त होता है राशी XL-XC परिपत का प्रतिखाथ कहलाती है जिसे X से निर्दिष्ट किया जाता है 10-5 पराबर XC-XL बटे R LCR परिपत में अनुनाद अनुनाद ऐसे निकायों में घटित होता है जिनमें किसी विशिष्ट आवरिती से दोलन करने की प्रवृत्य होती है जब इस प्राकृतिक आवरिती के एकदम पराबर आवरिती वाला एक आवधिक वाहे पल इस निकाय पर लगाया जाता है अनुनात में वाहे आफदिक पलद्वारा निकाय को दी जाने वाली उर्चा अधिक्तम संभव धरपर होने पर निकाय में विशाल आयाम वाली दोलंकती होती है आवृत्ती ओमेगा नौट जिसपर धारा आयाम अधिक्तम हो जाता है परिपत की अनुनाद आवृत्ती कहलाती है ओमेगा नौट बड़ाबर एक बटे वर्कमूल एल्सी होता है अनुनाद में धारा दोलनों का आयाम पूरी तरह से प्रतिरोध आर द्वारा निर्धारित किया जाता है I M अधिक्तम बराबर V M बटे R होता है LCR परिपत में अनुनाद में तातक्षणिक धारा I तथा वोल्टिता V कला में होते हैं LCR परिपत में अनुनाद की तीक्ष्णता वैद्धुतिक अनुनाद पर प्रतिरोध का प्रभाव अनुनाद वक्र की तीक्ष्णता को चीन करता है प्रतिरोध जितना ही छोटा होगा अनुनाद वक्र उतना ही तीक्ष्ण होगा परिपत का गुणवत्ता गुणांक Q, ओमेगा नौट L बटे आर होता है, या एक बटे ओमेगा नौट C आर गुणवत्ता गुणांक का उप्योग अनुनाद शिक्रों की तीक्षनता को वर्नित करने के लिए किया जाता है, यदि आर छोटा या एल बड़ा है, तो ये इंगित करता है कि अनुनाद अधिक तीक्षन है, तथा परिपत अधिक चायनात्मक है उधारण गुणांक दो तक बढ़ाना अपेक्षित है, आएए इसका हल देखें, दिये गए मान है, एल बराबर तीन हेन्री, सी बराबर सत्ताइस कुणें दस की घात माइनस छे फेराड, आर बराबर साथ दशमलाव चार ओम हम जानते हैं कि अनुनाद आवरित्थी एक बटे वर्कमूल एल सी होती है, अब मानु को रखते हुए हम अनुनाद आवरित्थी 111 रेडियन प्रती सेकंड प्राब्त करते हैं, क्यू गुणांक बड़ाबर ओमेगा आर एल बटे आर है, अब मानु को रखते हुए हम क्यू आर के विद्थ करमानु पाती है, इसलिए क्यू को दोगुना करने के लिए आर को आधा होना जाहिए। शक्ती गुणांक परिपत में विश्रेत तातक्षनिक शक्ती है, P बराबर वी आई, एक पूर्ण चक्र पर शक्ती का समय माध्य वी आरमेस कुणे, आई आरमेस कुणे, कॉस फाई, हम निशकर्ष निकाल सकते हैं कि परिपत में आपूर्ती की गई औस्च शक्ती ना केवल वोल्टता तदा धारा पर निर्भर होती है, बलकि उनके बीच के कलाकोन फाई की कोजिया पर भी निर्भर होती है, कॉस फाई को परिपत का शक्ती गुड़ांक भी कहा जाता है, प्रती बाधा आरेक से हम शक्ती गुड़ांक को निम्नुवत परिभाशित कर सकते हैं, कॉस फाई बराबर अब हम एक पूर्ण चक्र पर शक्ती का मात्थे समय आगणित करने के लिए उप्रोक्त दोनों समय करणों का उप्योग करते हैं. पी बार बराबर आई आरमस वर्ग तथा आर का गुड़न फल। विभिन परिपतों में शक्ती गुडांक। प्राकरण एक प्रती रोध की ये परिपत। यदि परिपत में केवल प्रती रोधक है, तो फाई बराबर चुनने। इसमें अधिक्तम शक्ती शह होती है। P बार बराबर V RMS और I RMS का गुणन फल। प्राकरण दो, शुद्ध प्रेरिकिये या धारितिये परिपत। यदि परिपत में केवल प्रेरा किया संधारित्र है, तो 5 बराबर माइनस 5 बटे 2 या 5 बटे 2। कौस फाई कमान बराबर शुन्ने इसमें शक्ती शह नहीं हो दी, P बार बराबर शुन्ने प्राकरण तीन, LCR श्रणी करम परिपत। यदि परिपत में प्रेरक, संधारित्र तथा प्रतिरोधक हैं, तो कौस फाई कमान शुन्ने और एक के बीच रहता है। ऐसे परिपत में सदेव शक्ती क्षय होता है, P बार बराबर V RMS, I RMS और कौस फाई का गुणन फल। प्राकरण चार, LCR परिपत में अनुनाद में शक्ती क्षय, शक्ती केवल प्रतिरोधक में क्षयत होती है। LCR परिपत में प्रेरा किया संधरित्र पर उश्मा के रूप में शक्ती क्षयत नहीं होती। LC दोलन हम मानते हैं कि आरंब में LC परिपत के संधरित्र C पर आवीश क्यू होता है और प्रेरक में धारा आई शूने होती है। उस समय संधरित्र के वैद्यूतिक शित्र में संचित उर्जा UE होती है। तथा प्रेरक में संचित उर्जा UB चूनने होती है। संधरित्र अब प्रेरक के मात्यम से निरावेशित होना आरंब हो जाता है। धारा वामा वर्त प्रवाहित होनी आरंब हो जाती है। संधरित्र पर आवेश घड़ता है। लेकिन प्रेरक के चुम्ब की एक शित्र में उर्जा बढ़ जाती है। उर्जा संधरित्र से प्रेरक में इस्थानांत रित की जाती है। संधा रित्र में संचित उर्जा पून रूप से प्रेरक के चुम्ब की एक्षित्र में इस्थानांत रित्र करती जाती है इस चरण में प्रेरक में धारा कमान अधिक्तम हो जाता है अब प्रेरक से उर्जा का प्रवहा वापस संधा रित्र की ओर बहने लगता है क्योंकि विद्ध क्षेत्र पुना बन जाता है प्रेरक से संधारित्र की ओर समस्त उर्जा का इस्थानांतरन होता है ये परिस्थिती आरंबिक परिस्थिती के समान होती है सिवाई इसके कि संधारित्र विप्रीत आवेशित होता है संधारित्र पुना निरावेशित होना शुरू हो जाता है धारा अब दक्षण वर्ति दिशा में प्रवाहित होती है संधारित्र में संचित समस्त उर्जा प्रेरक के चुम्ब की एक्षेत्र पर इस्थानांत्रेत करती जाती है उर्जा अब प्रेरक से वापस संधारित्र की ओर प्रवाहित होने लगती है उर्जा का निरंतर आवा गमन संधारित्र के विद्ध क्षेत्र तथा प्रेरक के चुमिकी क्षेत्र के बीच होता रहता है यह प्रक्रिया वी की निश्चित आवरिती पर जारी रहती है यदि LC परिपत में प्रतिरूद उपस्तित न हो तो LC दोलन अनंतिकाल तक जारी रहेंगे ट्रांस्फार्मर ट्रांस्फार्मर ऐसी युक्ति होती है जो AC वोल्टता वा धारा का आयाम घटाने या बढ़ाने के लिए उप्योग की जाती है ट्रांस्फार्मर में कोमल लहफ क्रोड होती है जिस पर तारों की दो कुंडलियां लिप्टी होती है एक प्रात्मे कुंडली कहलाती है जिस पर N-P लपेटे होते है और दूसरी दुद्यक कुंडली कहलाती है जिस पर N-S लपेटे होते है प्राथमिक कुंडली AC-EMF-0 से जुड़ी होती है दूतिय कुंडली ट्रांसफर्मर का आउंटपुट प्रदान करती है कोमल लोह क्रोट का उप्योग जुमिकिये फ्लक्स बढ़ाने तथा एक माथ्यम उपलब्द कराने के लिए किया जाता है जिसमें एक कुंडली के माथ्यम से लगभग समस्ति फ्लक्स अन्न में चला जाता है प्राथमिक और दुएतिय कुंडलीयों के माथ्यम से फ्लक्स परिवर्तित भी होता रहता है और इसलिए दूनों कुंडलीयों में एक EMF प्रेरित होता है ट्रांसफार्मर की क्रियाविधी जब प्रात्मिक कुंडली के सिरों के बीच प्रत्यवर्थी वोल्ड दा लगाई जाती है तो प्रत्यवर्थी धारा इसमें लोह क्रोड में एक परिवर्थन शील चुम्मिकी एक शेत्र उत्पन्न करती है जो कि चुम्मिकी एक शेत्र परिवर्थन शील होता है इसलिए प्रात्मिक और दूइत्यक कुंडलियों के माध्यम से फिलक्स परिवर्थित भी होता रहता है और इसलिए दोनों कुंडलियों में एक EMF प्रेहरित होता है माना की फाई दोनों कुंडलियों के प्रत्यक लपेटे के माध्यम से चुम्मिकी ए फ्लक्स है पारसपरिक प्रेहर्ण के कारण दूइत्यक में EMF प्रेहरित होता है प्राद में कुंडलियों में स्वाप्रेहर्ण से EMF प्रेहरित होता है अब दोनों समिकरणों को विभाजित करने पर हम पाते हैं कि ES-EP प्राबर NS-NP ये समिकरण ट्रांस्फार्मर समिकरण कहलाता है इसे तर्मिनल वोल्टता के रूप में निमनवत लिखा जा सकता है VS-VP प्राबर NS-Pन अनुपात NS-Pन-P ट्रांस्फार्मर के लपेटों का अनुपात कहलाता है ट्रांसफार्मरों के प्रकार ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं, उच्चाई ट्रांसफार्मर जब दूइत्यक वोल्टिता प्रात्मिक वोल्टिता से उच्चतर होती है, तो ऐसा ट्रांसफार्मर उच्चाई ट्रांसफार्मर कहलाता है अपचाई ट्रांसफार्मर जब दूद्यक वोल्टिता प्रात्मिक वोल्टिता से निम्नतर होती है तो ऐसा ट्रांसफार्मर अपचाई ट्रांसफार्मर कहलाता है वोल्टिता को उच्चाइद करने वाला ट्रांसफार्मर साथिसाथ धारा को अप्चाइद भी करता है IS पटे IP बराबर VP पटे VS बराबर NP पटे NS ट्रांस्फार्मर के अनुप्रयोग तारों के माध्यम से विद्ध उर्जा का लंबी दूरियों तक संप्रेशन करने से पहले वल्टता बढ़ानी के लिए इसका उप्योग किया जाता है ये विद्ध आपूर्टी उद्ध्योग के आधार हैं जिनके कारण मांक शेत्रों से सुदूर इस्थिच शेत्रों में विद्ध उत्पादन संभाव हो पाता है निम्न वल्टता परिपतों वाले विद्ध उत्पादों के अनुसार उप्योगत इस तर तक आपूर्टी वल्टता को कम करने के लिए इन में ट्रांसफार्मरों का काफी उप्योग किया जाता है आवर्दकों के इस तर युक्मित करने के लिए और माइक्रोफोन वा रिकॉर्ट प्लेट जैसी युक्तियों को आवर्दकों के इन्पुट से मिलान कराने के लिए सिंगनल तथा आउडियो ट्रांसफार्मरों का उप्योग किया जाता है आडियो ट्रांसफार्मरों के कारण ही टेलिफोन परिपतों में तारों के एकलियुक में दो तरफा संप्रेशन कराना संभा होता है ट्रांसफार्मरों में उर्जा क्षय निम्न अनुसार है फ्लक्स क्षरन उर्जा का क्षय होता है जब प्रात्मिक द्वारा उत्पन समस्त फ्लक्स दूइतिय से नहीं गुजरता प्रात्मिक और दूइतिय कुंडलियों को एक दूसरे के उपर लपेट कर इस हानी को कम किया जा सकता है कुंडलनों का ततिरोध कुंडलनों में उत्पन होने वाली उश्मा की कारण उड़ जाक्षय होता है मोटे तारों का इस्तिमाल करके इस हानी को कम किया जा सकता है भावर धाराएं लह क्रोड में भावर धाराओं के कारण उश्मा के रूप में उड़ जाक्षय होता है स्तरेत क्रोट का उपयोग करके इस हानी को कम किया जा सकता है शेह थिल्ले लोह क्रोट के चुम्बकन वा विजुम्बकन के चक्रूं के दौरान उत्पन उश्मा के रूप में उर्जा काक्षा होता है कम शेथिल्ले पाशवाली क्रोड समक्री का उप्योग करके इस हानी को कम किया जा सकता है कुमल लौ क्रोड का उप्योग शेथिल्ले हानी और फलक्सिक शरन को कम करता है क्या आप जानते हैं समानांतर अनुनाद परिपत का उप्योग रिजेक्टर या फिल्टर परिपत के रूप में किया जा सकता है रेडियो ट्रांस्मीटरों में ऐसे परिपत उप्योग किये जाते है सन 1826 में फ्रांसीसी वग्यानिक फैलिक सावेरी द्वारा ये खोच की गई कि संधरित्र विद्ध दोलन उत्पन्न कर सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं श्रिणी बद LCR परिपत में प्रतिरोधक पर तादक्षणिक वोल्टता तादक्षणिक धारा के साथ कला में होती है प्रेरक पर तादक्षणिक वोल्टता धारा आई से पाई बटे दो आके होती है संधारित्र पर तादक्षणिक वोल्टता धारा आई से पाई बटे दो पीछे होती है प्रति बाधा तिर्भुज का उप्योग प्रति बाधा की गणना करनी के लिए किया जा सकता है जब प्रतिरोध प्रेरकत्व तथा संधारिता सभी परिपत में उपस्तित हों अनुनात में वाहे आवधिक बल द्वारा निकाय को दी जाने वाली उजा अधिक्तम संभव धर पर होने पर निकाय में विशाल आयाम वाली दोलनकती होती है LCR परिपत में अनुनात में तातिक्षणिक धारा आई तथा वुल्टता वी कला में होते हैं ट्रांसफार्मर ऐसी युक्ति होती है जो एसी वुल्टता वा धारा का आयाम घटाने या बढ़ाने के लिए उप्योग की जाती है ट्रांसफार्मर में कुंडलनों में उत्पन होने वाली उश्मा के कारण उड़ जाक्षाए होता है मोटे तारों के इस्तिमाल करके इस हानी को कम किया जा सकता है कोमल लोह क्रोट का उप्योग शेथिल्ले हानी और फ्लक्स शरन को कम करता है